हेलो मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो? आपका अपना channel RJ power education 2.0 पर आपका welcome. आज मैं आपको करवाने वाला हूं महात्मा गांधी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आपको ध्यान से देखना है और चैनल को सब्सक्राइब लाइक आपको जरूर करना है। कम से कम इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन लिए गए हैं जो महात्मा गांधी से रिलेटेड सभी क्वेश्चन सभी एग्जाम में पूछे जाने की अधिक संभावना रहती है, ठीक है। तो आपके सामने देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो महात्मा गांधी का जन्म हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था, ठीक है। आपको याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है किसी भी एग्जाम में, ठीक है। इसके बाद चलते हैं सेकंड नंबर पे, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? यानी 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को तो हुआ था, लेकिन हुआ कहाँ पे था? तो उनका जन्म पोरबंदर राज्य के काठियावाड़ा एजेंसी ब्रिटेन भारत में हुआ था, ठीक है। इसी प्रकार से आपको याद रखना है, ठीक है। फिर चलते हैं थ्री नंबर पे, महात्मा गांधी का निधन कब हुआ, उनकी उम्र कितनी थी? तो 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ था और 78 वर्ष की आयु में उनका निधन हो चुका था, ठीक है। फिर देखते हैं आगे, महात्मा गांधी जी की मृत्यु का क्या कारण रहा था? उनकी मृत्यु गोली मारकर कर दी गई थी, ठीक है। इसके बाद चलते हैं फाइव नंबर पे, महात्मा गांधी को महात्मा गांधी को समर्पित दो स्मारकों के नाम बताइए। तो दो स्मारक हो जाएंगे राजघाट और गांधी स्मृति, ठीक है। इन दोनों को आपको याद रखना है, पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए, महात्मा गांधी को आमतौर पर किस अन्य नाम से जाना जाता था? उन्हें आमतौर पर बापू के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। फिर देखते हैं सेवन नंबर का, महात्मा गांधी के पास अपने जीवन में कौन सी नागरिकता थी? उनके पास अठारह सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक ब्रिटेन साम्राज्य की नागरिकता थी। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस तक डोमिनियन ऑफ इंडिया की नागरिकता रही थी, ठीक है। इस प्रकार से आपको पूछा जा सकता है किसी भी एग्जाम में, तो आपको याद रखना है, ठीक है। फिर देखते हैं आपके सामने आठवां क्वेश्चन दे रखा है, महात्मा गांधी ने कानून की पढ़ाई कहाँ से की थी? उन्होंने university college London of Inns of Courts school law in कानून की पढ़ाई की थी, ठीक है। इस कॉलेज का नाम आपको याद रखना, पूछा जा सकता है आपसे। फिर देखिए, महात्मा गांधी जी की किस व्यवसाय से जुड़े हुए थे? वह एक वकील, उपनिषदवादी, विरोधी और राजनीतिक नेतृत्ववादी थे, ठीक है। फिर देखते हैं इसके बाद में, महात्मा गांधी जी किसके किसके लिए जाने जाते थे? उन्हें ब्रिटेन शासन से भारत की आज़ादी के अभियान के नेतृत्व, हिंसक या प्रतिरोधी की वकालत के लिए जाने जाते थे, ठीक है। फिर देखिए, महात्मा गांधी के उल्लेखन कार्यों में से एक क्या है? उनका उल्लेखन कृतियों में से एक है सत्य के साथ मेरे प्रयोग की कहानी, ठीक है। फिर देखते हैं बारहवां क्वेश्चन, उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ चौंतीस तक महात्मा गांधी किस राजनीतिक दल से जुड़े हुए थे? तो वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे, ठीक है। उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ चौंतीस तक महात्मा गांधी किस राजनीतिक दल से जुड़े रहे थे? तो वह जुड़े रहे थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे, ठीक है।
फिर देखते हैं महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में प्रमुख भूमिका निभाई थी? तो उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में प्रमुख भूमिका निभाई थी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। फिर देखिए महात्मा गांधी जी की पत्नी कौन थी? महात्मा गांधी जी की पत्नी कौन थी? तो महात्मा गांधी जी की पत्नी का नाम आपसे पूछा तो नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी आप याद रख सकते हैं। उनकी शादी भी कब हुई थी ये भी आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। उनकी मृत्यु कब हुई थी उनकी पत्नी की? तो उनकी शादी हुई थी अठारह सौ तिरासी में और उन्नीस सौ चौवालीस में उनकी मृत्यु हो चुकी थी, ठीक है, ये आपको याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखते हैं पंद्रहवां नंबर का, महात्मा गांधी जी के कितने बच्चे थे? ये जरूर पूछा जा सकता है आपसे। महात्मा गांधी जी के चार बच्चे थे, उनका नाम आपको याद रखना है। चारों बच्चों में से आपको किसी का भी नाम पूछा जा सकता है, बड़े से बड़े का पूछा जा सकता है और छोटे से छोटे का भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ऐसा पूछा गया है एग्जाम में अभी तक, ठीक है। इन चारों नामों को आपको याद रखना है महात्मा गांधी जी के बच्चों का, ठीक है। फिर देखते हैं सोलहवां क्वेश्चन, महात्मा गांधी जी के माता पिता कौन थे? तो महात्मा गांधी जी के पिता का नाम करमचंद गांधी जी, उनकी माता का नाम पुतलीबाई गांधी जी था, ठीक है, इनको भी याद रखना है, ठीक है। फिर देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन दे रखा है, ऐसी कौन सी प्रमुख राजनीतिक हस्ती गांधी जी के पुत्र देवदास के ससुर थे? तो सी राजगोपालचारी गांधी जी के पुत्र देवदास के ससुर थे, यानी सी राजगोपालचारी इनके संबंधित थे, इसलिए आपको याद रखना है इनको भी। फिर देखते हैं महात्मा गांधी जी को किस वर्ष time personal of the year से नॉमिनेट किया गया था? तो महात्मा गांधी जी को 1930 में time personal of the year से नॉमिनेट किया गया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यानी time personal of the year से कब नॉमिनेट किया गया था? तो 1930 में किया गया था महात्मा गांधी जी को, ठीक है। फिर देखते हैं उन्नीसवां नंबर, महात्मा गांधी जी के पिता करमचंद उत्तमचंद गांधी जी का व्यवसाय क्या था? तो करमचंद उत्तमचंद गांधी जी ने पोरबंदर राज्य के दीवाना मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया था, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, महात्मा गांधी जी के परिवार की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी? तो महात्मा गांधी जी के परिवार की उत्पत्ति तत्कालीन जूनागढ़ राज्य, जूनागढ़ राज्य के कुटियाला गांव से हुई थी, ठीक है। इसके बाद है कि इक्कीसवां क्वेश्चन, महात्मा गांधी जी के पिता करमचंद ने कितने बार शादी की थी? करमचंद ने अपने जीवन काल में चार बार शादी की थी महात्मा गांधी जी के पिता ने, ठीक है। फिर देखिए महात्मा गांधी जी के पिता करमचंद का धर्म क्या था? वह गांधी हिंदू थे, ठीक है। फिर देखिए तेईसवां क्वेश्चन, गांधी जी की माँ कौन थी और उनके धार्मिक पृष्ठभूमि क्या थी? तो गांधी जी की माँ पुतलीबाई थी और वह विष्णु हिंदू परिवार से रिलेटेड थी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद देखिए करमचंद और पुतलीबाई के कितने बच्चे थे? तो उनके तीन बच्चे थे, ठीक है। इसके बाद देखते हैं गांधी जी की बहन का क्या नाम था जिन्होंने उन्हें बुरे के सामने बेचना बताया था? तो गांधी जी ने, गांधी जी की जिस बहन ने उनका इस प्रकार से वर्णन किया उनका नाम था, नाम आपसे पूछा नहीं जाएगा लेकिन फिर भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है।
फिर देखिए छब्बीसवां क्वेश्चन, बचपन में गांधी जी के कुछ पसंदीदा संगल क्या थे? उनके पसंदीदा संगल में एक था कुत्ते को कान मरोड़ना, ये जरूर पूछा जा सकता है आपसे, इसको याद रख सकते हैं आप, ठीक है। यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को आपको याद रखना है, पढ़ तो सभी लेते हैं आप, सभी को पढ़ लीजिए, पढ़ने में तो कोई कुछ नहीं बिगड़ रहा आपका, लेकिन याद उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को आपको रखना है, ठीक है। गांधी जी पर बचपन में किस भारतीय क्लासिक का बहु प्रभाव पड़ा था? श्रवण और राजा हरिश्चंद्र की कहानियों का गांधी जी के जीवन पर बहुत ही प्रभाव पड़ा था, ठीक है। फिर देखिए अट्ठाईस, गांधी जी के पिता करमचंद किस वर्ष राजकोट चले गए थे? तो अठारह सौ चौहत्तर में करमचंद गांधी जी राजकोट में चले गए थे, ठीक है। फिर देखिए उनतीसवां क्वेश्चन, करमचंद राजकोट में किस पद पर थे? तो करमचंद राजकोट के शासक ठाकुर साहब के सलाहकार बन गए थे, ठीक है। फिर देखिए करमचंद गांधी जी का परिवार राजकोट में फिर से उनके साथ क्यों जुड़ गया था? तो राजकोट के दीवाना मुख्यमंत्री बनने के कारण परिवार उनके पास फिर से राजकोट में आ गए थे, ठीक है। फिर देखिए इकतीसवां क्वेश्चन, करमचंद के बाद पोरबंदर का दीवाना कौन बना? करमचंद के भाई तुलसीदास उनका उत्तराधिकारी के रूप में पोरबंदर के दीवाना बने थे, ठीक है। बत्तीसवां देखिए पुतलीबाई और करमचंद की आखिरी संतान कौन थी? तो पुतलीबाई और करमचंद गांधी की आखिरी आखिरी जो संतान थी मोहनदास महात्मा गांधी थे, ठीक है, ये आपको याद रखना होगा। इसके बाद देखिए गांधी जी ने किस उम्र में राजकोट के स्थानीय स्कूल में प्रवेश किया? तो गांधी जी ने नौ वर्ष की उम्र में राजकोट के स्थानीय स्कूल में प्रवेश किया था, ठीक है। फिर देखिए चौंतीसवां क्वेश्चन देखिए, गांधी जी ने स्थानीय स्कूल में किन विषयों की पढ़ाई की थी? तो गांधी जी ने स्थानीय स्कूल में अंकगणित, इतिहास, गुजराती भाषा में और भूगोल का अध्ययन भी किया था, ठीक है, ये भी आपको याद रख सकते हैं। फिर देखिए पैंतीसवां क्वेश्चन, गांधी जी किस उम्र में राजकोट के हाई स्कूल में सम्मिलित हुए? गांधी जी ग्यारह वर्ष की उम्र में राजकोट के हाई स्कूल में सम्मिलित हो गए थे, ठीक है। इसके बाद देखिए छत्तीसवां क्वेश्चन दे रखा है, इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रख सकते हैं। राजकोट की हाई स्कूल में गांधी जी किस प्रकार के छात्र थे? तो गांधी जी राजकोट की हाई स्कूल में एक औसतन छात्र थे, ठीक है, यानी कमजोर भी नहीं थे, होशियार भी नहीं थे, मीडियम के थे, ठीक है। अपने ही स्कूल के वर्षों के दौरान गांधी जी का खेलों के प्रति क्या दृष्टिकोण रहा था? तो गांधी जी को अपने स्कूलों के वर्षों के दौरान खेलों में कोई भी रुचि नहीं थी, ठीक है। इसके बाद देखिए अड़तीसवां क्वेश्चन, गांधी जी का विवाह कब हुआ और उस समय उनकी आयु कितनी थी? तो तेरह वर्ष की आयु में उनका शादी हो गई थी और अठारह सौ तिरासी में हुई थी, ठीक है। फिर देखिए गांधी जी का विवाह किससे हुआ था? उनका आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला उपन्यास क्या था? गांधी जी का विवाह कस्तूरबाई कपोड़िया से हुआ था, जिन्हें आमतौर पर या बो के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। फिर देखिए चालीसवां क्वेश्चन, महात्मा गांधी जी ने अपने शादी के समय विवाह के बारे में अपने समझ के मुख्य तत्वों के रूप में क्या वर्णन किया है? गांधी जी ने विवाह को नए कपड़े पहनना, मिठाइयाँ खाना, रिश्तेदारों के साथ खेलना बताया गया है, ठीक है। इसके बाद देखिए इकतालीसवां क्वेश्चन, विवाह के प्रारंभ वर्ष में गांधी जी अपनी पत्नी के बारे में कैसे महसूस करते थे? तो विवाह के प्रारंभ वर्षों के दौरान गांधी जी को अपनी युवा पत्नी के प्रति वासना, ईशन, शुभना की भावना महसूस हुई थी, ठीक है। ठीक है, इसके बाद देखिए बयालीसवां क्वेश्चन, गांधी जी के पिता का निधन कब हुआ था और उस समय गांधी जी की आयु कितनी थी? गांधी जी के पिता का करमचंद मृत्यु तब हुई थी तब वो गांधी जी सोलह वर्ष के थे, ठीक है। तेरह में उनकी शादी हो गई थी, सोलह में उनके पिता मर चुके, खत्म हो गए थे, ठीक है। फिर देखिए गांधी और उनकी पत्नी के पहले बच्चे का क्या नाम था? गांधी जी उनकी पत्नी का पहला बच्चा कुछ ही दिन जीवित रहा था, ठीक है। इसके बाद देखिए गांधी जी और उनकी पत्नी के अंत में किन कितने बच्चे थे और उनका नाम क्या था, ये मैंने आपको अभी बताया, चार बच्चे थे, ठीक है। ये आपसे पूछा भी नहीं जाएगा, पूछा जाएगा तो कितने बच्चे थे यही पूछा जा सकता है। गांधी जी ने अहमदाबाद में हाई स्कूल में स्नातक कब हुई थी? तो अठारह सौ सत्तासी में हुई थी, ठीक है, ये आपको याद रख सकते हैं, ठीक है। गांधी जी ने उच्च शिक्षा के लिए थोड़े समय के लिए कहाँ दाखिला लिया और उनकी पढ़ाई क्यों छोड़ दी गई? तो गांधी जी ने कुछ ही समय के लिए भावनगर राज्य के समदास कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन पढ़ाई छोड़ दी और पोरबंदर में अपने परिवार के साथ लौट आए, ठीक है। फिर देखिए सैंतालीस का, मावजी देवी जोशी जोशी जी जी ने जोशी जी ने गांधी जी को उनकी शिक्षा के संबंध में क्या सलाह दी? तो उन्होंने शिक्षा दी थी कि गांधी जी के लंदन में कानून की पढ़ाई करने पर विचार करने की सलाह दी थी, यानी लंदन में जाकर पढ़ाई करने की सलाह दी थी उन्होंने, ठीक है। फिर देखिए गांधी जी के पहले जीवित पुत्र हीरालाल का जन्म कब हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था, ठीक है। फिर देखिए गांधी जी ने अपने पत्नी और माँ को लंदन में पढ़ने की इजाज़त देने के लिए क्या प्रतीत किया था? तो गांधी जी ने मांस, शराब और महिला से दूर रहने की कसम खाई थी, ठीक है। फिर देखते हैं लंदन में कानून की पढ़ाई करने के गांधी जी की योजना या उनके परिवार के सदस्यों में किसने समर्थन किया? तो गांधी जी के भाई लक्ष्मी दास ने लंदन में अध्ययन करने के उनकी योजनाओं का समर्थन किया, ठीक है। फिर देखते हैं इक्यानवा क्वेश्चन, लंदन जाने से पहले गांधी जी को उनकी जाति से क्यों बहिष्कार कर दिया गया था? अपने ही अपने ही बड़ों की सलाह के विरुद्ध जाकर इंग्लैंड जाने के कारण उन्हें समाज से बहिष्कार कर दिया गया था, ठीक है। वो लंदन कानून की पढ़ाई करने के लिए गए थे, इसके कारण बड़ों से सलाह के विरुद्ध में गए थे, ठीक है, इस वजह से उन्हें बहिष्कार कर दिया गया था। फिर देखते हैं 52, अंग्रेजी साहित्य का अध्ययन करने के लिए गांधी जी ने लंदन के किस कॉलेज में दाखिला लिया? तो गांधी जी ने अंग्रेजी साहित्य की कक्षा के लिए यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में दाखिला लिया था, ठीक है। फिर देखते हैं गांधी जी ने inter Temple Inns of Court school law अध्ययन किस क्षेत्र में दाखिला लिया? तो गांधी जी ने बैरिस्टर बनने के इरादे से कानून में दाखिला लिया, ठीक है। फिर देखिए गांधी जी ने शुरुआत में लंदन में अपने श्रम श्रमलेपन और आत्मत्याग को कैसे संभाला? वो अपने शर्मिंदापन को दूर करने के लिए एक सार्वजनिक भाषण अभ्यास समूह में सम्मिलित हो गए थे, ठीक है। फिर देखते हैं 55, लंदन जाने से पहले मुंबई पहुंचने पर गांधी जी किस समुदाय में रुके थे? तो गांधी जी मुंबई में स्थानीय माधो बनिया समुदाय के साथ रहे थे, ठीक है। फिर देखते हैं गांधी जी किस तारीख को मुंबई से लंदन के लिए रवाना हुए थे? तो 4 सितंबर को मुंबई से लंदन के लिए रवाना हुए थे, ठीक है। फिर देखते हैं गांधी जी को किस उम्र में लंदन के बारे लंदन के बारे में बुलाया गया था? तो गांधी जी को जून अठारह सौ इक्यानवे से लेके दो वर्ष की बाईस वर्ष की आयु में लंदन में बुलाया गया था, ठीक है। फिर देखिए लंदन में वकालत की पढ़ाई पूरा करने के बाद गांधी जी भारत लौटे आए और गांधी जी भारत लौटते आए क्योंकि उन्हें अपनी माँ की मृत्यु के बारे में पता चला और क्योंकि उन्होंने बम्बई के कानून का प्रैक्टिस स्थापित करने की घोषणा भी की थी, ठीक है। फिर देखिए मुंबई में कॉल मुंबई में वकालत स्थापित करने की गांधी जी के प्रयास में क्यों विफल रहे? गांधी जी के प्रयास विफल रहे क्योंकि वह अगुवाओं में मनोवैज्ञानिक के रूप में नहीं कर सकते थे, ठीक है। फिर देखते हैं साठवां क्वेश्चन देखिए, राजकोट लौटने पर गांधी जी ने शुरू में किस क्षमता से काम किया? तो राजकोट के लौटने पर गांधी जी ने वादियों के लिए याचक तैयारी करके अपना मलूम जीवन यापन किया था, ठीक है। फिर देखिए इकसठवां, दक्षिण अफ्रीका में किस अवसर के कारण गांधी जी को अठारह सौ तिरानवे में भारत छोड़ना पड़ा था, ठीक है। तो गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका में शिपिंग व्यवस्था से जुड़े हुए मुस्लिम व्यापारी दादा अब्दुल ने वकीलों के रूप में नौकरी की पेशकश की थी, ठीक है। फिर देखिए बासठवां क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी अफ्रीका में अपने काम के लिए गांधी जी को कुल कितने वेतन दिया गया था और उनकी यात्रा व्यय को कितने कवर किया गया था? तो गांधी जी को कुल 105 वेतन के रूप में पेश किया गया था और दक्षिण अफ्रीका के नेटल कॉलोनी में उनके काम के लिए उनकी यात्रा का खर्चा वहन किया गया था, ठीक है।
फिर देखते हैं इसमें अप्रैल अठारह सौ तिरानवे में गांधी जी अफ्रीका के रहने रहते हुए उनकी उम्र कितनी थी? तो तेईस वर्ष की थे जब वह अप्रैल अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका के लिए रवाना हुए थे, ठीक है। यानी दक्षिण अफ्रीका जब वो गए थे फर्स्ट में तो उस टाइम उनकी उम्र कितनी थी? तो तेईस वर्ष के थे और अठारह सौ तिरानवे में वो गए थे, ठीक है। फिर देखिए दक्षिण अफ्रीका में अपनी तत्कालीन आगामी गांधी जी को किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा था? तो गांधी जी को उनकी त्वचा के रंग विरासत के कारण भेदभाव का सामना करना पड़ा। उन्हें यूरोपीय यात्रियों के साथ रहने की अनुमति नहीं दी गई, उन्हें पीटा गया और उन्हें दुर्व्यवहार में कई घटनाओं का सामना करना पड़ा था, ठीक है। फिर देखिए पैंसठवां क्वेश्चन, उन घटनाओं का वर्णन करें जिसमें गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में अपने अधिकारों के लिए विरोध करना चुना गया था, ठीक है। पीटर माइजेर ट्रक ट्रेन में फेंक जाने के बाद गांधी जी ने विरोध करना चुना और ट्रेन के स्टेशन पर रात बिताई। उन्हें अगले दिन ट्रेन में चढ़ने की अनुमति दे दी गई। फिर देखिए डरबन अदालत के मजिस्ट्रेट ने गांधी जी को पगड़ी उतारने का आदेश क्यों दिया? तो मजिस्ट्रेट ने दक्षिण अफ्रीका में भारत के साथ रहने वाले भेदभाव की तरह गांधी जी को अपनी पगड़ी उतारने का आदेश दिया गया, जिसे उन्हें उन्हें करने से इनकार कर दिया गया था। फिर देखते हैं जब गांधी जी अफ्रीका पहुंचे तो उन्होंने शुरू में अपने जीवन को कैसे देखा? जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका पहुंचे तो उन्होंने शुरू में खुद को पहले एक ब्रिटेन और बाद में एक भारतीय के रूप में देखा, ठीक है। किस बात से गांधी जी को भारत लौटने को अपने प्रारंभिक योजना से आगे दक्षिण अफ्रीका रहने के लिए प्रेरित किया गया था? नेटल सरकार के द्वारा भेदपूर्ण प्रस्ताव के कारण गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका में अपना प्रस्ताव बढ़ाना पड़ा और उन्होंने भारत को वोट देने के अधिकार से वंचित करने वाले वैदिकों का विधेयकों का विरोध करने की योजना बनाई थी, ठीक है। फिर देखिए भारत को वोट देने के अधिकार से वंचित करने वाले विधायकों को रोकने के प्रयास में गांधी जी ने किसे अपील की? तो गांधी जी ने ब्रिटेन औपनिवेशिक सचिव जोसेफ चैम्बरलेन से विधायक पर अपने स्थिति पर विचार करने की अपील की थी, ठीक है। फिर देखते हैं सत्तरवां क्वेश्चन, गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में किस संगठन के साथ मदद की और जिसका भारतीय समुदाय पर क्या प्रभाव पड़ा? तो गांधी जी ने अठारह सौ चौरानवे में नेटला इंडियन कांग्रेस की स्थापना में मदद की, जिसने दक्षिणी अफ्रीका से भारत के समुदाय को एक राजनीतिक ताकत के रूप में एकीकृत किया गया था, ठीक है। फिर देखते हैं इकहत्तरवां क्वेश्चन, उन्नीस सौ में बोआर युद्ध के दौरान गांधी जी ने किस भूमिका के लिए सूचक काम किया था? गांधी जी ने सूचक स्ट्रेचर के होने स्ट्रेचर ढोने वाले एक समूह बने जिसमें नेटल इंडियन एम्बुलेंस कोर के नाम से जाना जाता था, ठीक है।
ठीक है, वो और युद्ध के दौरान गांधी जी ने 1100 भारतीय स्वयंसेवकों को क्यों खड़ा किया? तो गांधी ब्रिटेन औपनिवेशिक रूढ़ि को खारिज करना चाहते थे कि हिंदू खतरे और परिश्रम से जुड़े हुए मर्दानिया गतिविधियों के लिए उपयुक्त नहीं था। फिर देखते हैं, वो और युद्ध के दौरान गांधी जी और उनके स्टिच चर्क डोलन वालों ने खास सेवा के उन्हें क्या कहा? तो गांधी जी और उनके स्वयंसेवक ने कोलस की लड़ाई में स्पिनिया को लड़ाई में सहायिका के रूप में काम किया, जहां उन्होंने घायल सैनिकों को फील्ड अस्पताल में पहुंचाया। फिर देखें बी और युद्ध के दौरान सत्तीस सैंतीस अन्य भारतीय की सेवा के लिए गांधी जी को क्या मिला? तो गांधी जी और सैंतीस अन्य भारतीयों को बोअर युद्ध के दौरान उनकी सेवा के लिए रानी का दक्षिण अफ्रीका पदक मिला था, ठीक है। फिर देखिए 1906 में ट्रांसवाल सरकार ने कौन सा नया अधिनियम लागू किया और गांधी जी ने इसे पर क्या प्रतिक्रिया दी? तो ट्रांसवाल सरकार ने कॉलोनियों की भारतीय और चीनी आबादी के पंजीकरण के लिए एक अधिनियम लागू किया और गांधी जी ने पहली बार साहित्यग्रह सत्याग्रह हिंसक विरुद्ध के प्रति को अपनाकर और भारतीयों की नई कानून के अवलोकन करने का आग्रह करके प्रतिक्रिया को व्यक्त की गई थी, ठीक है। फिर देखिए 1915 में गांधी जी ने भारत लौटने का अनुरोध किसने किया और अनुरोध उन्हें किसने अवगत कराया? तो गोपाल कृष्णा गोखले ने गांधी जी से भारत लौटने का अनुरोध किया और यह अनुरोध उन्हें सी एफ स्ट्रूयूज द्वारा बताया गया है। फिर देखिए 1915 में भारत लौटने पर गांधी जी ने क्या भूमिका निभाई? तो भारत लौटने पर गांधी जी ने एक प्रमुख भारतीय राष्ट्रवाद सिद्धांतीकरण और सामुदायिक आयोजक के रूप में अंतर्राष्ट्रीय अर्जित किया गया था, ठीक है। फिर देखते हैं गांधी जी को भारतीय मुद्दे, राजनीतिक और भारतीय लोगों की मुख्य रूप से किसने परिचित किया? तो गोपाल कृष्णा गोखले जी ने गांधी जी के मुख्य मुद्दे के बारे में उन्हें बताया, ठीक है। फिर देखते हैं गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नेतृत्व कब संभाला और उनके नेतृत्व के दौरान क्या महत्वपूर्ण घोषणा की थी? तो गांधी जी ने 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नेतृत्व संभाला और उनके नेतृत्व में 26 जनवरी 1930 को कांग्रेस ने भारत की स्वतंत्रता की घोषणा की गई थी, ठीक है। फिर देखिए 1930 के दशक में अंत में गांधी और कांग्रेस ने ब्रिटेन राज के लिए अपना समर्थन क्यों वापस लिया? जब वायसराय ने सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में बिना परामर्श के जर्मनी के युद्ध की घोषणा की तो उन्हें अपना समर्थन वापस ले लिया। फिर देखिए 1942 में गांधी जी ने कौन से प्रमुख मांग की और अंग्रेजों ने इस पर क्या प्रतिक्रिया दी? तो 1942 में गांधी जी ने तत्कालीन स्वतंत्रता की मांग की और अंग्रेजों ने उन्हें और हजारों कांग्रेस नेताओं को कैद करके जवाब दे दिया, ठीक है। फिर देखिए अप्रैल 1918 में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान वाइसराय ने गांधी जी को क्या निमंत्रण दिया? अप्रैल 1918 में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान वाइसराय ने गांधी जी को दिल्ली में एक युद्ध सम्मेलन में आमंत्रण किया गया था, ठीक है। फिर देखिए तिरासी नंबर का, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान वाइसराय के अनुरोध पर गांधी क्या करने के लिए सहमत थे? तो गांधी जी वाइसराय के अनुरोध पर युद्धों को प्रयास के लिए ये भारत की सक्रिय रूप से भर्ती करने में सहमत हुए, ठीक है। फिर देखते हैं इसके बाद चौरासी नंबर का क्वेश्चन देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी की भर्ती प्रयास से पिछले संघर्ष के दौरान या उनके कार्य में कैसे भिन्न थे? प्रथम विश्व प्रथम युद्ध में गांधी जी ने लड़कों की भर्ती का प्रयास करने का प्रयास किया, जबकि 1906 में जुल्लू युद्ध जैसे पिछले वर्षों में संघर्ष उन्होंने एम्बुलेंस कोर को स्वयं सेविका की भर्ती की थी, ठीक है। फिर देखिए पचासी में जून 1918 के एक पत्रक में गांधी जी ने हथियारों के इस्तेमाल और भर्तियों के संबंध में वकालत की थी। तो पत्रक और गांधी जी ने इस बात की वकालत की थी कि भारत में हथियार रखना और उनका उपयोग करने की क्षमता होनी चाहिए और उन्हें सेना की भर्ती होने की प्रोत्साहित किया गया था, ठीक है। इसके बाद देखिए गांधी जी ने अपनी भर्ती अभियान को अपने हिंसा के सिद्धांतों के साथ कैसा जोड़ा? तो गांधी जी ने वाइसराय के निजी सचिव को लेख एक पत्र कहा है, वो व्यक्तिगत रूप से किसी भी सदस्य दुश्मन ना मारेगा, घायल ना करेंगे, वो जो हिंसा के प्रति उनके प्रतिबंध दर्शाएंगे, ठीक है। फिर देखिए 1920 के दशक में गांधी जी को राजनीतिक अपराधियों के लिए जेल में कब रखा गया? तो 1924 में राजनीतिक अपराधियों के लिए जेल में रिहा कर दिया गया, ठीक है। 1920 में पकड़ा गया था लेकिन 1924 में रिहा कर दिया गया। फिर देखिए 1920 के दशक के 1920 के दशक में उत्तर के दौरान गांधी जी का प्रथम लक्ष्य क्या था? तो गांधी जी ने स्वयं का प्रयास जारी रखा। उनका अर्थ था कि भारत के एक स्वयं शासन की स्वतंत्रता है, ठीक है। फिर देखिए दिसंबर 1928 में गांधी जी दिसंबर 1928 में कोलकाता कांग्रेस में गांधी जी ने क्या प्रस्ताव रखा? तो गांधी जी ने दिसंबर 1928 में कोलकाता कांग्रेस में एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें ब्रिटेन सरकार से भारत के प्रभाव दर्जा देना और पूर्ण स्वतंत्रता को अपने लक्ष्य के रूप में या सहयोग के लिए एक नई अभियान का सामना करने का आह्वान किया गया था, ठीक है। फिर देखते हैं नब्बे नंबर क्वेश्चन देखिए, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह जैसे कुछ नेताओं ने गांधी जी के मूल्य और हिंसक दृष्टिकोण पर क्या सवाल उठाया? तो कुछ नेताओं ने प्रथम विश्व युद्ध के लिए उनके समर्थन, खिलाफत आंदोलन की विफलता के साथ साथ उनके नेतृत्व के लिए मुस्लिम समर्थन गिरावट के कारण गांधी जी के मूल्य दृष्टिकोण के सवाल उठाए गए थे।
फिर देखिए कई हिंदू नेताओं ने किस बात की वकालत की की और गांधी ने प्रतिक्रिया में अपने आह्वान को कैसे संबोधित किया। तो कई हिंदू नेताओं ने तत्कालीन स्वतंत्रता की वकालत की, लेकिन गांधी ने अपने ही आह्वान को संशोधित करते हुए दो साल की बजाय एक साल की प्रतीक्षा की, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद आगे देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये देखिए गांधी जी ने 2 मार्च 1930 को भारत के वायसराय लॉर्ड इरविन को क्यों भेजा था? तो गांधी जी ने 2 मार्च 1930 को लॉर्ड इरविन एक पत्र के रूप में एक अल्टीमेट भेजा जिसमें ब्रिटेन शासनों की निंदा की गई और विरुद्ध के हिंसक रूप में पालन पर जोर भी दिया गया था, ठीक है। फिर देखिए दंड नामक मार्च क्या था, इनकी घोषणा का उद्देश्य क्या रहा था। तो दंड नामक घोषणा को तोड़ने की घोषणा इरादों से डंडी तक नमक यात्रा अहमदाबाद से दंड गुजरात तक 338 किलोमीटर का मार्च रहा था, ठीक है। फिर देखिए गांधी जी उनके शिष्यों के नाम मार्च पूरा करने में कितना समय, तो ये 240 मीटर की दूरी थी, 25 दिन लगे थे इसमें, ठीक है। इसके बाद देखिए इसमें 100 क्वेश्चन है जो कंप्लीट हो जाएंगे अब, ठीक है। फिर देखिए इसमें सौवा क्वेश्चन देखिए लास्ट, गांधी जी ने किस अभियान का नेतृत्व किया जो भारत के ब्रिटेन शासन को चुनौती देने में सफल रहे थे? तो गांधी जी ने नमक मार्च अभियान का नेतृत्व किया जो भारत में ब्रिटेन शासन को चुनौती देने उनके सफल अभियान में से एक ही था, ठीक है। तो इस प्रकार से इनको आप एक बार देख लीजिए ढंग से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी जी क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं, नहीं भी पूछे जा सकते, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन आप एक बार देख लीजिए, अच्छे क्वेश्चन है भी, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं।